Hello guys and welcome back to my channel sirf ias। तो यहाँ पे anthropology optional को कंटिन्यू करते हुए पेपर वन का सब पार्ट 1.2 हम कंटिन्यू कर रहे थे। हमने पार्ट वन कंप्लीट कर लिया था इसका और हम पार्ट टू आज आपके लिए लेकर आए थे और इसी के साथ जो 1.2 है उसको हम तीन पार्ट्स में पूरा कंप्लीट भी कर देंगे। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। चलिए शुरुआत करते हैं, बट उसके पहले मैं आपको बोलना चाहूँगी कि पार्ट वन इसका बहुत ही छोटा है, उसे देखे बिना मत आइए। कई सारे टर्म्स मैंने वहाँ बताए हैं और आखिरकार बताया है कि 1.2 जो हम पढ़ रहे हैं उसका बेस है क्या, उनमें क्या चीज़ें हैं। तो आपके लिए पार्ट वन देखना बहुत ज़रूरी है, जिसमें मैंने बताया है कि आखिरकार anthropology का रिलेशनशिप क्या होता है हिस्ट्री के साथ में। तो यहाँ जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे कि आखिरकार anthropology का जो रिलेशन है वो सोशियोलॉजी के साथ में क्या है। तो देखिए वहाँ मैंने आपको बताया था कि anthropology जो है वो यहाँ पे दो सेक्शन में मेनली पढ़ी जाती है। एक आपका हो जाता है बायोलॉजिकल anthropology और दूसरा हो जाता है आपका सोशियो कल्चर anthropology. तो मैंने आपको वहाँ समझाया था हिस्ट्री में कि किस तरीके से हिस्ट्री से बायोलॉजिकल anthropology क्या है, क्या रिलेशन रखती है। लेकिन हम यहाँ जो बात करेंगे, अब सोशियोलॉजी का मतलब सोसाइटी से हो गया, सोसाइटी में सिर्फ इंसान है और इंसानों के रिश्तों के बीच की बात हो रही है। जब रिश्तों के बीच की बात है तो हम यहाँ पे जो रिलेशनशिप रखेंगे anthropology का वो सोशियो कल्चर anthropology का रखेंगे, ना कि बायोलॉजिकल anthropology का। तो सोशियो कल्चर anthropology ये सोशियोलॉजी के साथ रिलेट होती है। तो सबसे पहले आप इस कॉन्सेप्ट को क्लियर रखिएगा। अब हम बात करना चाहेंगे कि आखिरकार ये सोशल स्टडी का मतलब आखिरकार है क्या। तो देखिए, नाम है कुछ रेडक्लिफ ब्राउन जी का। रेडक्लिफ ब्राउन इनको माना जाता है ये पायनियर है सोशल anthropology में, और इन्होंने ही आखिरकार बताया है कि जो सोशल anthropology है और एथनोलॉजी है उसमें डिफ्रेंशिएट है क्या। समझ रहे हैं? एथनोलॉजी एक नया टर्म मैं आपको बता रही हूँ। एथनोलॉजी का मतलब होता है स्टडी ऑफ रेसेस। इंसान की रेसेस होती है ना अलग अलग, और इसी बेसिस पे इंसान अलग अलग लगता है, जैसे मंगोलॉइड रेस वगैरह जो हम पढ़ेंगे, अभी एंथ्रो सब कुछ पढ़ाएगा तो हम पढ़ेंगे। तो रेडक्लिफ ब्राउन का नाम याद रखिएगा, और यही जो है वो डेफिनेशन भी लेकर आए थे कि आखिरकार ये ये सोशल जो आपकी सोशोलॉजी वगैरह है इसका मतलब होता क्या है। तो देखिए ये जो सोशोलॉजी है वो एक सेट ऑफ रिलेशन है, है ना? रिश्ते हैं किससे किसके बीच में, दो इंडिविजुअल्स के बीच में, एक इंडिविजुअल या एक ग्रुप के बीच में, या दो ग्रुप्स के बीच में। समझ रहे हैं आप? तो इनके हिसाब से जो सोशल स्टडी है ये एक स्टैटिक कॉन्सेप्ट है, कभी बदलेगा नहीं, एक जैसा ही रहेगा। और बेसिक जो मुद्दा है जिस पे, जिस बेसिस पे इस सोशल स्टडी को करा जाता है वो मुद्दा है सोशल रिलेशन का, ठीक है। आपस में सोसाइटी में दो लोगों के बीच के रिलेशन, अब वो एक इंडिविजुअल के इंडिविजुअल के भी हो सकते हैं, इंडिविजुअल से ग्रुप के भी हो सकते हैं, ग्रुप से ग्रुप के भी हो सकते हैं। आई होप आपको इतनी बात समझ में आई होगी। अब बात आती है यहाँ पे कंपैरेटिव सोशियोलॉजी की। तो देखिए एक दूसरी सिमिलैरिटी दोनों ही में ये है, वो है कंपैरेटिव सोशियोलॉजी की। समझ रहे हैं? अभी मैं आपको और इजी तरीके से बताती हूँ। देखिए जो सोशियोलॉजी है ना, जो ये सोशियोलॉजी है ये पढ़ती है मॉडर्न सोसाइटीज़ को। मॉडर्न सोसाइटीज़ जैसे कि आपका फ्रांस हो गया, आपका यूके हो गया, जर्मनी हो गया, तो ये एक जैसी सारी सोसाइटीज़ हैं, इनमें कुछ खासी डिफरेंस ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। और सोशियोलॉजी ऐसी मॉडर्न सोसाइटी को पढ़ता है और उसके बाद एक लॉ निकालता है अपनी तरफ से, यूनिवर्सल निकालने की कोशिश करता है जो कि इन सारी मॉडर्न सोसाइटी के लिए सही रहेगा। लेकिन अगर हम बात करें सोशियो कल्चर anthropology के बारे में, तो देखिए ये मॉडर्न और सिंपल दोनों सोसाइटी को पढ़ता है। मतलब मॉडर्न को तो पढ़ेगा पढ़ेगा, साथ ही साथ सिंपल मतलब ट्राइबल सोसाइटी को भी पढ़ेगा जहाँ पे इतना कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं। और दोनों को प्रॉपर पढ़ने के बाद वो बताएगा कि आखिरकार ट्राइबल से किस तरीके से मॉडर्न की तरफ बढ़ा है, और एक यूनिवर्सल लॉ इसका निकाला हुआ ज़्यादा अच्छा होगा, ज़्यादा सक्सेस होगा, ज़्यादा ऑथेंटिकेट होगा कंपेरेटिवली टू सोशियोलॉजी। समझ रहे हैं? क्योंकि anthropology हम हमेशा से पढ़ रहे हैं, होलिस्टिक स्टडी करता है, है ना। ये अपने सेक्शन में हर एक पार्ट को, हर एक चीज़ को लेके चलता है। इतनी बात आपको समझ में आई? तो कंपैरेटिव अगर स्टडी की बात करें तो यहाँ पे क्या है कि ये कंपेयर करता है मॉडर्न सोसाइटी को और ये यहाँ पे मॉडर्न और सिंपल दोनों सोसाइटी को कंपेयर करता है। इतनी बात समझ में आ गई। नेक्स्ट आता है सोशियोलॉजिकल स्टडी के बारे में। तो देखिए एक दूसरा जो कंपोनेंट है सोशल anthropology के अंदर वो है सोशियोलॉजिकल स्टडी। अब देखिए इसमें क्या हुआ क्या कि ये जो बैकग्राउंड है ये रैडक्लिफ ब्राउन ब्रिटेन में लेकर आए थे और कुछ सोशियोलॉजिस्ट ने कहा कि जो anthropology है वो ब्रांच है सोशियोलॉजी की, और ये बात लेकिन सच बिल्कुल नहीं है। कुछ लोगों ने कहा कि जो anthropology है वो जो ब्रांच है ये सोशियोलॉजी की, मतलब सोशियो कल्चर anthropology, मतलब जो सोशल anthropology है उसे कहा गया कि वो निकल के आई है आपकी सोशियोलॉजी से, बट ये बात एकदम गलत है। तो ये बात आखिरकार उठी कैसे? तो उठी इस तरह से कि भाई कई सारे लोग ऐसे रहे जो सोशियो कल्चर एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, लेकिन उन्होंने डिपार्टमेंट्स जो है वो सोशियोलॉजी के हेड कर लिए। तो इसके चलते लोगों ने ये बात कही कि हो सकता है कि सोसाइटी जो सोशियोलॉजी है उसके अंदर ही आती है ये सोशियो anthropology, बट ये बात एकदम गलत है। क्लियर है? अब इनमें हम डिफरेंस की बात करेंगे, आखिरकार डिफरेंस क्या है anthropology और सोशियोलॉजी के बीच में। तो देखिए मैंने जैसे कि आपको बताया anthropology जो है, सोशल anthropology कोई सोशोलॉजी से निकल के नहीं आई है, ठीक है। आप जैसा कि जानते हो कि बायोलॉजिकल साइंस से आपका जूलॉजी, बॉटनी वगैरह निकलती है ना बाद में, तो ऐसा कुछ ऐसा यहाँ पे नहीं हुआ है। यहाँ पे अपनी खुद की आइडेंटिटी है, खुद का अलग-अलग है, है ना। और anthropology और सोशियोलॉजी ये कोई सेम बात नहीं है, अपनी चीज़ों में अलग-अलग भी हैं। इनका जो, अ, डेटा कलेक्ट करने का इनका जो मेथड है वो अलग है, किस एक्सटेंट तक स्टडी करती हैं वो भी अलग है, समझ रहे हैं। अब आपको समझाते हैं कि जो anthropology है ना यहाँ पे, ये सिंपल और कॉम्प्लेक्स दोनों सोसाइटी को पढ़ता है। मतलब यहाँ पे ये मॉडर्न सोसाइटीज को भी पढ़ता है और ट्राइबल सोसाइटी को पढ़ता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, ये एक्सटेंट ऑफ स्टडी मैं आपको समझा रही हूँ। लेकिन अगर मैं बात करूँ तो आपका, अ, सोशियोलॉजी से, तो ये सिर्फ कॉम्प्लेक्स या वेस्टर्न सोसाइटी को पढ़ता है, जैसे कि मैंने आपको बताया ब्रिटेन, फ्रांस, यूके, सिर्फ इसी को ही पढ़ता है, समझ रहे हैं ना। अब बात आती है, अ, कि आखिरकार ये सोशियोलॉजी डेटा कैसे कलेक्ट करता है। तो जो सोशियोलॉजी है इसका जो डेटा कलेक्ट करने का मेथड है वो डिफरेंट है, ये क्वेश्चनियर से, शेड्यूल से, सर्वे से कलेक्ट करता है। और जो anthropology है ये डेटा कैसे कलेक्ट करता है, सोशियो कल्चरल anthropology जो डेटा कलेक्ट करता है वो face to face field work जाके सामने से बात करके करता है। अब जरा सोचिए कि अगर आप किसी से सर्वे करते हैं या आप किसी क्वेश्चन आंसर का जवाब मांगते हैं तो क्या इंसान आपको सही जवाब देगा? बिल्कुल नहीं देगा एक बार में, आप अननोन हो उसके लिए। लेकिन अगर आप उनके बीच में रहते हो, आप उनसे मिलजुल के चलते हो, समझते हो सोसाइटी में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, तो आप ज़्यादा एक ऑथेंटिक डेटा निकाल के ला सकते हो। और वही चीज़ होती है anthropology के साथ में। तो अगर आपको कोई कंक्लूजन बताना पड़े तो आप कंक्लूजन में बोलोगे कि जो anthropology है वो एक होलिस्टिक सब्जेक्ट है, वो इंसान को पूरी तरह से पढ़ती है। तो इस तरीके से यहाँ वो मैन को in the sense of society पढ़ रही है, कॉम्प्लेक्स भी सिंपल भी पूरी तरह से। वही जगह अगर जो सोशियोलॉजी है वो सिर्फ एक उसका पार्ट है और एक वो मॉडर्न सोसाइटी को पढ़ रहा है। क्लियर है? नेक्स्ट बात करेंगे कि आखिरकार anthropology का क्या रिलेशनशिप बनता है इकोनॉमिक्स के साथ में। तो इकोनॉमिक्स के साथ में रिलेशनशिप पढ़ने से पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिरकार इकोनॉमिक्स क्या है। तो देखिए, स्टडी ऑफ साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस को हम economic, sorry, <laughs> study of economic institutions को हम इकोनॉमिक्स कहते हैं। क्लियर है? तो अब किस तरीके से रिलेटेड है ये जाने। तो देखिए, मैंने आपको बताया anthropology अगर बायोलॉजिकल और सोशियो कल्चरल anthropology है तो इसका सोशियो कल्चरल जो पार्ट है वही वाला यहाँ पे इकोनॉमिक anthropology से रिलेशन रखता है। तो मतलब इकोनॉमिक anthropology जो है वो सोशियो कल्चरल anthropology से यहाँ पे कर रही है, ठीक है, क्योंकि बायोलॉजिकल का कोई मतलब नहीं है। अब इसमें मांस, हड्डी और, अ, स्किन का तो कोई काम है नहीं, तो काम किस चीज़ का है मेन कि जो सोशल कल्चर है, तभी तो यहाँ पे इकोनॉमिक्स पैसे का टर्म या आपका प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन और आपका, अ, आपका कंजम्पशन का टर्म ये सब आएगा, क्योंकि यहाँ पे ह्यूमंस की बात हो रही है, ह्यूमंस की इंटरपर्सनल रिलेशंस की बात हो रही है। तो इसलिए आप जब भी इकोनॉमिक्स के टर्म में देखोगे तो सोशियो कल्चरल anthropology को देखोगे, ठीक है। अब हम सोशियो कल्चरल anthropology को ये देखेंगे, ये समझ गए। और हम यहाँ पे अब इकोनॉमिक एक जो बात करेंगे वो बात करेंगे इकोनॉमिक anthropology की, ठीक है। जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, इकोनॉमिक anthropology की बात करेंगे और इकोनॉमिक anthropology जो है वो सोशियो कल्चर anthropology का एक पार्ट है। क्लियर है? तो और आगे चीज़ों को लेके चलते हैं। तो जैसे कि हम जानते हैं कि anthropology होलिस्टिक मैनर में मैन को पढ़ रहा है, तो वो हर एक टर्म में पढ़ रहा है, है ना, कि चाहे वो इकोनॉमिक टर्म हो, चाहे वो सोशल टर्म हो, चाहे वो मेडिकल टर्म हो, जो हम समझ से चल रहे हैं। तो इसलिए anthropology मैन के लेके बहुत ही बड़ा कॉन्सेप्ट है, इसमें होलिस्टिक सब चीज़ों को यहाँ पे लेके चलता है। समझ रहे हो आप इस चीज़ को? अब देखिए इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो दोनों ही, और अगर हम बात करें ये आपका इकोनॉमिक anthropology की, तो ये दोनों ही जो है ना, इकोनॉमिक्स और इकोनॉमिक anthropology दोनों ही जो है वो स्कार्सिटी प्रिंसिपल पे बिलीव करते हैं। स्कार्सिटी प्रिंसिपल का मतलब होता है कि यहाँ पे आप देखते हैं कि रिसोर्सेज कम हैं, चाहे वो कितनी बड़ी से बड़ी कंट्री क्यों ना हो, रिसोर्सेज कम है और डिमांड ज़्यादा है, है ना, हमारी डिज़ायर ज़्यादा है। तो हमें इस रिसोर्सेज को कुछ इस तरह से मैनेज करके चलना है कि हमारी डिमांड्स भी पूरी हो जाए और यहाँ पे रिसोर्सेज भी एक्सप्लॉइट ना हो। समझ रहे हैं आप? तो यहाँ आप देखिए economics related to economic anthropology only, similar both study economic system, ठीक है, दोनों ही जो है वो इकोनॉमिक सिस्टम को पढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे जानेंगे कि आखिरकार ये जो आपका मॉडर्न इकोनॉमिक्स का मतलब है, तो मॉडर्न मतलब क्या है आखिरकार। इकोनॉमिक्स की अगर हम बात करें तो मॉडर्न इकोनॉमिक्स का आखिरकार मतलब होता क्या है। तो देखिए ये जो हमारा ये मॉडर्न इकोनॉमिक्स है, इसमें हम किस चीज़ की पढ़ाई करते हैं, हम जानते हैं कि आखिरकार इंसान का इकोनॉमिक बिहेवियर क्या है वेस्टर्न और इंडस्ट्रियल सोसाइटी में। समझ रहे हैं कि वेस्टर्न इकोनॉमिक सिस्टम में जो भी वो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, अगर हमें उन्हें सॉल्व करना है तो हमें सबसे पहले देखना पड़ेगा कि जो इंसान है उसका क्या बिहेवियर रहता है वेस्टर्न और आपका दूसरा चीज़ क्या कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी में। हुँ? अब जैसे कि अगर हम बताएँ कि मॉडर्न इकोनॉमी में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो जैसे मनी आता है, पैसा, है ना, बिना पैसे का क्या होता है, मॉडर्न इकोनॉमी में मनी आता है, मार्केट आती है, कैपिटल आता है, डिमांड है, सप्लाई है, है ना, तो ये सारी चीज़ें आती हैं। प्राइस मैकेनिज्म है, प्राइस कैसे ऊपर जाएगा नीचे आएगा, जो कि हम इकोनॉमिक्स में पढ़ते भी हैं, है ना, बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं। हम्म? अब देखिए और चीज़ हम आगे बढ़ा के अगर आपको थोड़ा और क्लियरली समझाने की कोशिश करें तो आपको ये हम बताएँगे कि इकोनॉमिक सिस्टम में क्या होता है। तो इकोनॉमिक सिस्टम में बेसिकली क्या होता है कि जो एक इंसान है वो किस तरीके से अपनी डिमांड्स को सेटिस्फाई करता है, किस तरीके से उसको किस चीज़ की ज़रूरत है, वो किस तरह से उस चीज़ों को मैनेज करता है, है ना। हज़ारों सोसाइटी हैं आप जानते हैं जो अभी भी इंडस्ट्रियलाइज नहीं हुई हैं, तो अगर आप पैसे के टर्म में सिर्फ लेके चलो तो सिर्फ और सिर्फ पैसे के टर्म में नहीं लेके चल सकते हो, है ना। तो ऐसा नहीं है, ये सारी सोसाइटी जो है वो किस अपने अपने तरीके से अपनी अपनी डिमांड्स को पूरा करती हैं। आप ये नहीं कह सकते सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक सिस्टम में पैसा आता है, प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन और आपका ये जो कंजम्पशन, ये तीनों तो आप ले लो, लेकिन अगर आप मनी को भी लो तो हर सोसाइटी में मनी नहीं होता, है ना, हर सोसाइटी में इंडस्ट्री नहीं है, वो किस तरीके से चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं ये भी मैटर करता है। हम्म? अब इकोनॉमिक ANTHROPOLOGY जो है वो यहाँ पे ये भी पढ़ती है कि कैसे इंडस्ट्रियलाइज, प्री इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटी अपने आप को पूरा करती थी, समझ रहे हैं, किस तरीके से टेक्नोलॉजी का लेवल उस समय कम था, इंसान जो है वो रिसोर्सेज पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट था, तो उस समय पहले इतिहास में किस तरह से लोग अपनी ज़रूरतों को पूरा करते थे, है ना। अब ये जैसे सोशल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब आप जानते हैं ना कि एक इंसान से दूसरे इंसान के बीच में क्या रिश्ता है, एक इंडिविजुअल का ग्रुप से क्या रिश्ता है, समझ रहे हो। तो यहाँ आप एक बात समझिएगा कि इकोनॉमिक जो बिहेवियर है एक इंसान का वो आप अलग नहीं कर सकते हो सोशल स्टडी से, है ना, सोशल स्टडी से अलग नहीं कर पाओगे। क्यों नहीं कर पाओगे? क्योंकि दो अगर रिश्ते, यहाँ पे रिश्ते के बेसिस पे ही सारा खेल चलता है, तो अगर आप यहाँ पे रिलेशंस को मैटर नहीं दोगे तो आप इकोनॉमिक टर्म में चीज़ें सही से नहीं समझ पाओगे। तो दोनों आपस में काफ़ी ज़्यादा रिलेटेड हैं। हम्म, और जो इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटी होती है, है ना, इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटी में प्योर इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं, मतलब पूरी तरह से सिर्फ पैसा की बात होती है, क्योंकि यहाँ पे टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा बढ़ गई होती है। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें प्री इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटी की, जहाँ पे इंडस्ट्रीज वगैरह नहीं है, तो वहाँ पे रिश्तों के बेसिस पे ज़्यादा चीज़ें चलती हैं कंपेरेटिवली टू मनी। इतनी बात समझ में आई आपको? तो अब देखिए कुछ नाइनटीन फोर्टीज़ की बात है, दो काफ़ी फेमस एंथ्रोपोलॉजिस्ट, एक का नाम था रेमंड फर्थ और दूसरे का नाम था हर्स्कोविट्स, है ना। ये हर्स्कोविट्स के बारे में मैंने आपको आपका 1.1 में बताया है। दूसरे का नाम है रेमंड फर्थ। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक एस्पेक्ट सोसाइटी का समझा। दोनों ने समझा कि यहाँ पे दोनों ANTHROPOLOGY को यहाँ पे ज़रूरी है कि सिंपल इकोनॉमी के साथ में मिले, मॉडर्न सोसाइटी सोशल इकोनॉमी के साथ में मिले। अगर हमें यहाँ पे एक इंसान का बिहेवियर कैसा होगा हर एक फील्ड में अगर उसे जानना है तो ये जो सोशल वाला हिसाब किताब है उसे हमें इकोनॉमिक वाले हिसाब के साथ किताब के साथ में मिलाना पड़ेगा। तभी तो आप सोचो आप कि अगर आप हो, आप अपने दोस्त से कह रहे हो कि भाई आओ चले पकौड़े खाने, ठीक है, तो आप और आपका दोस्त, ये आपका सोशल रिलेशन हो गया, और आप जा रहे हो कुछ ऐसा कुछ एक्वायर करें जो आपकी नीड है, तो वो मनी टर्म की बात हो गई। तो ये एक तरीके से एक मिला जुला सा हो रहा है ना मामला। तो ये बात है। अब हम कुछ इनकी सिमिलैरिटीज़ की अगर हम बात करें तो देखिए दोनों ही यहाँ पे क्या करते हैं, दोनों ही पढ़ते हैं इकोनॉमिक्स को, समझ रहे हैं, और दोनों ही इस स्कार्सिटी प्रिंसिपल को बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं। आप कह सकते हो कि स्कार्सिटी प्रिंसिपल जो है वो सोशियो कल्चर इकोनॉमिक्स और ये इकोनॉमिक्स की जो साइंस है दोनों ही यहाँ पे इसको आ, क्या कह सकते हो आप कि भाई फीचर्स इसके मानते हैं। स्कार्सिटी प्रिंसिपल मैंने आपको बताया, इसके हिसाब से होता क्या है कि रिसोर्स हमेशा कम रहेंगे और हमारी जो डिमांड्स हैं वो हमेशा ज़्यादा रहेंगी। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम चीज़ों को ऐसे मैनेज करके चलें अपनी इच्छाओं के बीच में और जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं उनके बीच में कुछ ऐसी रैशनैलिटी बना के चलें कि हम पूरे ही यहाँ पे जो है लॉन्ग टर्म तक उसको यूज़ भी कर सकें और हमारी डिमांड्स भी पूरी होती हैं। ठीक है, हालांकि ये एक दूसरे से डिफरेंट अप्रोच है, है ना, बट यहाँ पे दोनों ही इकोनॉमिक बिहेवियर के इंसान का पढ़ते हैं, है ना। इकोनॉमिक anthropology पढ़ती है इकोनॉमिक बिहेवियर इंसान का इन टर्म ऑफ इंटीग्रेटिव या होलिस्टिक मैनर में, मतलब किस तरीके से पूरी तरह से इकोनॉमिक बिहेवियर इंसान का पढ़ती है, होलिस्टिक मैनर में पढ़ती है, हर तरह से पढ़ती है। लेकिन अगर हम मॉडर्न सोशल ऑफ इकोनॉमिक्स की बात करें तो ये एक एक पार्ट में, अटोमिस्टिक जिसे बोलते हैं, सिर्फ पार्ट में पढ़ती है कि मतलब जैसे अगर हम बात करें कि भाई anthropology की, तो वो प्री इंडस्ट्रियल एरा में क्या हाल था, किस तरह से काम होता था, पैसे के टर्म में था कि नहीं था, है ना, किस तरीके से उस समय मैन का काम था, आज की डेट में कैसा है, हर एक फील्ड में चाहे जहाँ पैसा हो वहाँ भी पढ़ेगी, जहाँ पैसे में टर्म में काम ना हो रहा हो वहाँ भी पढ़ेगी। ये anthropology है, जहाँ भी होलिस्टिक की बात आती है वो anthropology है। तो इकोनॉमिक anthropology ये करती है। वही जगह जो मॉडर्न इकोनॉमिक्स है वो पैसे के टर्म में ज़्यादा देखती है या एक सेक्शन समझती है, सेक्शन जो है इस इकोनॉमिक टर्म इकोनॉमिक का निकालती है, उसको पढ़ती है। तो ये दोनों में डिफरेंस यहाँ पे आता है। समझ में आई आपको बात? तो यही बात आप जो है वो अपने कंक्लूजन में लिख देंगे। हुँ? और एक मेथड की अगर मैं बात कर दूँ डेटा कलेक्शन की, तो डेटा कलेक्शन के मेथड में वही वाली बात आप रख लीजिएगा जो मैंने आपको पहले बताई कि फेस टू फेस स्टडी ये यूज़ हमेशा करी जाती है एंथ्रोपोलॉजिस्ट के द्वारा। क्योंकि अगर आप जाओ किसी से पूछो कि भैया तुम्हारी इनकम क्या है, तो वो आपको सच इनकम थोड़ी ना बता देगा। लेकिन अगर आप उस सोसाइटी के बीच में रहो साल छः महीना और जानो तो समझोगे कि कौन गरीब है, कौन अमीर है, कितना कमा सकता है कोई इंसान, ठीक है। तो इसलिए एंथ्रोपोलॉजिस्ट का डेटा बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक हो जाता है। देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हम आपको समझाना चाहते हैं इस इकोनॉमिक के टर्म में ही कि देखिए यहाँ पे जो anthropology है वो जो है वो आपकी इस तरीके से ट्राइबल सोसाइटी को भी इस तरह से पढ़ती है, समझिएगा। यहाँ पे हर टर्म में चीज़ों को जानती है ना आप, चाहे आप इसका रिलेशन जो है वो सोशल anthropology के साथ ले लो या आप anthropology का जो है सोशोलॉजी के साथ ले लो, चाहे आप इकोनॉमिक्स के साथ ले लो, दोनों को ही मैं आपको इस चार्ट के थ्रू बनाना बताना चाहती हूँ। तो देखिए जो मॉडर्न वाला सीन है, है ना, तो मॉडर्न अगर मान लो सोशोलॉजी है या मॉडर्न आपका इकोनॉमिक्स है, तो ये टर्म है वैसे मैरिज है, आपका फैमिली है, किंगशिप है, है ना, इकोनॉमिक हो गया, पॉलिटिकल हो गया, रिलेशन हो गया, जैसे इस तरीके से रिलीजन हो गया, इस टर्म के जितने भी आपके अलग अलग सेक्शंस हैं, तो इस ये आपका आता है हेट्रोजेनिटी। हेट्रोजेनिटी का मतलब होता है कि अलग अलग सेक्शन में पढ़ना, क्योंकि आज की जो सोसाइटी है, आज की जो मॉडर्न सोसाइटी है, वो अपने में हर फील्ड अलग है। सपोज करो कि आपको कोई शेर मारना है, ठीक है, एक मैं एग्जांपल देती हूँ, शेर मारने मत चले जाना, ठीक है, चलो शेर को रहने देते हैं। आपको कोई एक हिरन मारना है, एक डियर मारना है, तो आप सीधा एक गन लेके जाओगे और गन ले जाके वहां पे उसको मार दोगे, ठीक है।
बस क्योंकि आपका सिंपल टर्म है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है। लेकिन अगर हम ट्राइबल्स की बात करें तो ट्राइबल्स को अगर कोई बड़ा जानवर मारना होगा या छोटा जानवर मारना होगा तो एक दो लोग वहाँ पे जाएँगे, या अगर बहुत बड़ा जानवर होगा तो पूरा ग्रुप जाएगा और फिर भगवान पे भगवान जो भी उनके गॉड होंगे, जो भी जिनको भी मानते होंगे, उनको सोचते रहेंगे, उनको आ, उनको अपने हिसाब से वो सोचते रहेंगे कि भाई भगवान मुझे बचा लेना या जैसा भी वो सोचेंगे, है ना। तो ग्रुप में जाएँगे, उनको सबकी मदद होगी क्योंकि इतनी उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है। तो एक तरीके से रिलीजन जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है उनके किसी भी काम में। हम्म, तो इसलिए जब हम पढ़ते हैं ट्राइबल के सेंस में किसी भी चीज़ को तो होमोजेनिटी बात आती है। होमोजेन होमोजेनिटी क्यों समझते हैं? क्योंकि उसमें सब एक दूसरे से मिला है, ठीक है। चाहे मैरिज हो, चाहे उनका रिलीजन हो, चाहे उनका पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे उनकी किंगशिप हो, चाहे इकोनॉमिक हो, ये सारा का सारा एक दूसरे से मिला है, है ना। लेकिन अगर हम बात करें मॉडर्न सोसाइटी में जब हम पढ़ते हैं तो हर चीज़ अलग है। अगर हम देखें मैरिज को हमने फैमिली से आ, भाई ये सब चीज़ें अलग अलग आप देखोगे, फैमिली को अलग तरीके से पढ़ोगे, मैरिज को अलग पढ़ोगे, आप किंगशिप अलग हो जाएगा। अब यहाँ आपको सामान लेना है तो आप जाके पैसा दोगे और ले लोगे, ये नहीं सोचोगे कि भगवान आएंगे तो मेरे मुंह में खाना डालेंगे, है ना। तो रिलीजन आप अलग रखोगे, तो इसलिए इसको पढ़ते हैं। हालांकि भाई अगर हम और चीज़ें लेके चलें, भाई बार्टर सिस्टम हो गया आपका, जो है आपका एक्सचेंज, मार्केट एक्सचेंज हो गया, या आप कह सकते हो कि आपका भाई कल्चरल रिलेशन हो गए, ये सारे के सारे होते ट्राइबल्स में भी हैं। लेकिन जो कि आजकल की मूवीज़ हैं, बॉलीवुड मूवीज़ वगैरह हैं, ये सब करती क्या है कि हम लोगों को इतना कुछ दिखाती नहीं है। हम लोग को दिखाती हैं कि भाई खाली ट्राइबल जंगली हैं, उजड्डी हैं, है ना। तो हम लोग के माइंड में एक पिक्चर अलग बनी हुई है, बट एग्जैक्टली अगर बात करें तो एग्जैक्टली ऐसा होता नहीं है। एग्जैक्टली उनके यहाँ भी सारे कस्टम्स फॉलो करे जाते हैं। और ये बात ये आपको कूला एक्सचेंज से आपको देखने को मिलेगी। कूला एक्सचेंज में आपको बताती हूँ क्या होता है। तो ये सिस्टम आपको जो आपके ट्रॉबियन आइलैंड्स हैं साउथ ईस्ट मेलानेशिया के, वहाँ पे देखने को मिलेगा। इसमें क्या होता है कि यहाँ जो ट्रेड पार्टनर्स हैं ये ट्रेडिशनल वैल्यूज़ का एक्सचेंज करते हैं, है ना, और एक प्रॉपर एक सेरेमोनियल पैटर्न इसमें फॉलो करते हैं ट्रेड रूट में। तो यहाँ पे भी वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। लेकिन हम यहाँ पे क्या करते हैं कि आ, सिर्फ यही सोचते हैं कि हमारी मॉडर्न सोसाइटी जो है सिर्फ वहीं पे ही ये सारी चीज़ों को फॉलो करा जाता है, ट्राइबल्स ये फॉलो नहीं करते। तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जब आप ANTHROPOLOGY आगे से पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा, है ना। और बाकी मैंने आपको स्कार्सिटी प्रिंसिपल बहुत ही अच्छे से समझा दिया था कि आखिरकार ये होता क्या है। क्लियर है? अब नेक्स्ट हमारा आएगा कि आखिरकार ANTHROPOLOGY का रिलेशन ये पॉलिटिकल साइंस के साथ में क्या है। हुँ? तो देखिए पॉलिटिकल साइंस आप जानते हो, इसमें पॉलिटिकल सिस्टम आता है, जो आज की सोसाइटी है उसमें क्या स्टेट होगी, क्या गवर्नमेंट होगी, है ना, ये ये सारी चीज़ें आती हैं, है ना, कि क्या भाई अब गवर्नेंस कैसी होगी, कई तरह की जो स्टेट्स हैं वहाँ पे इलेक्शन कैसे होता है, है ना। एक वर्ड है सीफोलॉजी, सीफोलॉजी का मतलब होता है एग्जिट पोल, उसकी भी स्टडी होती है, किस तरह से गवर्नेंस वर्क करेगी। ये सारी बातें समझी जाती हैं कि आखिरकार एक इंसान का पॉलिटिकल बिहेवियर क्या है। हम एम लक्ष्मीकांत में इतना कुछ पढ़ रहे हैं ना, तो आप पॉलिटिकल समझ सकते हैं क्या है क्या नहीं। तो पॉलिटिकल साइंस इन चीज़ों से डील करती है। फिर आप जब भी समझोगे तो बहुत ईजी है अब रिलेशनशिप समझना कि anthropology को आप ले लो एज एन होल। अब भाई क्या कर रही है पॉलिटिकल साइंस, तो पढ़ रही है कि एक मॉडर्न सोसाइटी में जहाँ पे ये सारी चीज़ें फॉलो हो रही हैं वहाँ पे ही के बारे में पढ़ेगी जो पॉलिटिकल साइंस है। लेकिन अगर हम anthropology का जो ये पॉलिटिकल बात करें, लेकिन यहाँ पे अगर हम anthropology देखें तो वो हर एक तरीके की सोसाइटी को पढ़ती है, हर एक सोसाइटी में इंसान का क्या जो है बिहेवियर होता है उसको पढ़ती है, है ना, कि भाई अलग-अलग तरह से ह्यूमन कैसे जो है वो ह्यूमन सोसाइटी कैसे बिहेव करती है, उनका क्या रिलेशनशिप है पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के साथ में, किंगशिप के साथ में, है ना। मतलब आप समझ रहे हो कि मेन ये ट्राइबल्स को भी देखती हैं और उसके बाद एक यूनिवर्सल लॉ निकालने की कोशिश करती हैं कि आखिरकार पॉलिटिकल बिहेवियर इंसान का क्या होता है। समझ रहे हैं? ये सिर्फ एक पढ़ा लिखा एक नाम जो है एक नॉर्मल सोसाइटी जो चल रही है सिर्फ उसके बेसिस पे नहीं निकालती लॉज जो कि पॉलिटिकल साइंस करती है। क्योंकि देखिए बहुत जगह पे ऐसा जो है वो है कि भाई स्टेट नहीं है, स्टेट नहीं है लेकिन तब भी काम हो रहा है, है ना। क्योंकि एक स्टडी के हिसाब से आप रिलीजन को स्टेट से अलग, आप रिलीजन को नहीं छीन सकते, आप स्टेट लेस भले कर दो चीज़ों को, ठीक है। तो इंसान से आप रिलीजन नहीं हटा सकते, स्टेट लेस भले कर दो। तो बहुत सारी ऐसी सोसाइटी है जहाँ पे स्टेट नहीं है, तो आप ये नहीं कह सकते कि एकदम एग्जैक्टली आप स्टेट को पढ़ना ही पॉलिटिकल साइंस के अंदर आ रहा है। बस इतना डिफरेंस है यहाँ पे इन दोनों के बीच में रिलेशन ये बनाएगा कि जो पॉलिटिकल साइंस है वो एक नॉर्मल इलेक्शंस वगैरह, नॉर्मल पॉलिटिकल बिहेवियर एक मॉडर्न सोसाइटी में क्या है इंसान का उसे पढ़ रही है। लेकिन anthropology जो है वो एज एन होल पढ़ेगी जब मैन का बिहेवियर, तो वो ट्राइबल्स, किंगशिप, वहाँ पे भी किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन होता है, किस तरीके से सिलेक्शन होता है चीज़ों का, उन सबको भी पढ़ती है। तो जब हर तरह से पढ़ा जाएगा तो यहाँ पे एक यूनिवर्सल लॉ निकालना बेटर होगा। तो खैर अपनी अपनी जगह पे दोनों की इंपॉर्टेंस अलग अलग है। तो देखिए अगर हम इन दोनों की ही भाई चीज़ों को अगर हम मैनेज करके चले, एक साथ लेकर आएँ कि जो एंथ्रोपो जो आपका पॉलिटिकल anthropology ने पढ़ा वो, और अगर जो आपका पॉलिटिकल साइंस ने पढ़ा वो, तो दो दोनों ही चीज़ों को अगर हम एक साथ लेकर आएंगे तो हमें इससे एक प्रॉपर सोल्यूशन निकालने में काफ़ी हेल्प होगी, है ना। जो भी पॉलिटिकली प्रॉब्लम्स आती हैं उसे निकालने में प्रॉब्लम जो है आ, मतलब करने में काफ़ी हेल्प होगी, समझ रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए अफ्रीका, अब अफ्रीका पहले कॉलोनी थी, है ना, तो अब इतनी उसके अंदर डेवलपमेंट नहीं था, प्रॉब्लम थी। अचानक से वो जब आई चीज़ों में आई, समझी, एक प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन हुआ, प्रॉपर गवर्नमेंट हुई, तो किस तरीके से वो आगे बढ़ सकती है, नहीं बढ़ सकती है, तो ये ये सब उनकी पुरानी ट्राइबल स्टडीज़ या एक पॉलिटिकल साइंस, इन सारे के सारे डेटा को एक साथ मिला के जो हम लोगों ने वहाँ पे कोशिश करी कि चीज़ों को मैनेज करा जाए तो काफ़ी आसान हुआ।
तो यहाँ पे देखिए इस चार्ट के थ्रू हम चीज़ें थोड़ा और क्लियरली समझेंगे। देखिए पॉलिटिकल साइंस में क्या होता है कि भाई मेंटेनेंस ऑफ इंटरनल ऑर्डर और मेंटेनेंस ऑफ एक्सटर्नल ऑर्डर। तो अब इंटरनल ऑर्डर कैसे मैनेज होता है कि आपके अंदर, आपके जो देश के अंदर जो है बवाल ना हो, बहुत ही प्रॉपर चीज़ें चले, जैसे कि प्रॉपर जो लॉ इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हो अच्छी सी, ठीक है, पुलिस वगैरह अच्छे से मैनेज करके चले, पीस रहेगी, इससे शांति बनी रहेगी, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी हो गया, और जैसे कि आपका जुडिशरी है ना, तो आप समझ रहे हो ना कि मतलब लॉ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, पुलिस वगैरह हो गया, उसके बाद आपका लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, जुडिशरी वगैरह हो गया। तो ये सारी की सारी एक, अ, बहुत मदद करती हैं एक, एक इंटरनल सोसाइटी को, एक इंटरनल ऑर्डर को मेंटेन करने में, ठीक है। और अगर हम मेंटेनेंस करें एक्सटर्नल सोसाइटी का, तो आप उसको कैसे मेंटेन कर सकते हो, मतलब हमारे देश के बाहर देशों से रिश्ते कैसे कर सकते हो। वही अगर हम बात करें अपने रिश्ते, अ, भाई चाइना के साथ में, या भूटान के साथ में, या म्यांमार के साथ में, पाकिस्तान के साथ में, तो अगर हम इन रिश्तों की बात करें तो किस तरह से मैनेज कर सकते हो आप। डिप्लोमेसी, मतलब यहाँ से डिप्लोमेट्स जा रहे हैं, अच्छे रिश्ते बना रहे हैं, वहाँ से बातें हो रही हैं, है ना, मिलिट्री, तो इन सब चीज़ों से हम मैनेज कर सकते हैं। और इन सब में मेन रोल किसका होता है, अथॉरिटी एंड लीडरशिप का, है ना, कि अगर देश का राजा अच्छा है, वो चीज़ें मैनेज अच्छे से कर रहा है, तो चीज़ें अच्छे से मैनेज होंगी। तो ये एक चीज़ है जो आपको यहाँ पे समझने की ज़रूरत है। और इसलिए जो पॉल-, अगर आप कंक्लूजन की बात करो तो आप ये कहोगे कि जो पॉलिटिकल ANTHROPOLOGY है ये पढ़ती है पॉलिटिकल बिहेवियर एक इंसान का होलिस्टिक मैनर में, काफ़ी यूनिक है। लेकिन अगर हम पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो ये सिर्फ पॉलिटिकल सिस्टम एक इंसान का पढ़ती है पार्ट मैनर में, है ना। तो हर जगह में अभी तक तो आप समझ गए होंगे कि ANTHROPOLOGY का मेन मुद्दा क्या है कि वो मैन को पढ़ रही है, तो मैन को एज एन होलिस्टिक पढ़ रही है, हर एक सोसाइटी में पढ़ रही है। और यहाँ पे किस ANTHROPOLOGY को पढ़ा गया है, या सोशियो कल्चरल ANTHROPOLOGY आएगी पॉलिटिकल ANTHROPOLOGY के अंदर, ठीक है, क्योंकि बायोलॉजिकल का तो कोई काम ही नहीं है। तो बस इस, अभी इस पार्ट में इतना ही करते हैं, नेक्स्ट पार्ट में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे, बाकी सारे रिलेशन भी जान लेंगे। तो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। ज्वाइन बटन को प्रेस करके आप मेरी मेंबरशिप को ज्वाइन करके मुझे सपोर्ट कर सकते हैं और आप अच्छी अच्छी पर्क्स ले सकते हैं। बाकी आप कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट छोड़ सकते हैं। ये सारी वीडियोस आपको Facebook, Twitter, सॉरी Facebook में मिल जाएंगी, आप लाइक करके पेज वहाँ पे भी देख सकते हैं। बाकी सारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, you can follow me anywhere. Thank you so much for discussion, have a wonderful day ahead, take care.